यह चीज चेक करो भाई, बेस मोडल यहाँ पर खड़ा हुआ है आपका और यह जो देख रहे हो भाई, इससे उपर वाला EX मोडल यह है, बेस मोडल यह है, फरक की बात करता हूँ भाई, यह फास्ट ओन यूट्यूब विडियो होगा, जो comparison आप चेक करोगे, दोनों गाड़ी यह निल्ले बेस है, इससे नीचे कुछ भी नहीं आएगा, क्रिटा के अंदर, इससे उपर वाला आपको भाई, देखने को मिलता है, आप देख सकते हो, जब आप बीच में आते हो, पहला फरक क्या है, आप चेक करते हो, इसकी skid plate, जो रनिंग बोर्ड है, पुरा satin touch में है जब कि इसका पूरा काला देखने को मिलता है देख रहे हो यह satin है यह काला है पूरा यही फराक है फेंडर पे दोनों में इंडिकेटर आ रहे हैं भाई यह क्या कर दिया पहले EX model में आपका इंडिकेटर यहां पर आता था यह मॉडल में फेंडर पर आता था अब तो भाई बेस और सेकंड बेस दोनों में इंडिकेटर आपके भाई फेंडर पर कर दिये मतलब बुद्धी खराब कर दी बाई मेरी इस चीज़ को देखके मैं अधा दिमाग खराब हो गया दोनों यह आप हाथ से ऐसे फोल्ड कर सकते हो इस घर ठीक है यह चीज़ चेक करो देखने को मिलता है आपको इसके अंदर जब की यह जो गाड़ी आपकी आपको चेक करो तो खाली मुझिक सिस्टम वगरा कुछ भी नहीं आ रहा स्चेरिंग पर कंट्रोल कुछ भी देखने को नहीं मिलते हैं और डंडियों से और व्यम पूरा पैनल यहां पर आपको यह खाली देखने को मिलता है हाइट अध्यस्मेंट गनीमत है हाइट अध्यस्मेंट तो दे दिया जब कि भाई इस गाड़ी को जब चेक करते हो सब चीज देखने को मिलती है ठीक है अभी और डीटेल में बात करूंगा पीछे आजाओ पीछे क्या दोटिस कर रहे हो शाक फिन एंटेना आता है जबकि इधर तो ऐसी लुल्ला सा कुछ लगा दिया है पता नहीं क्या चीज है और भाई माइक्र एंटेना उसमें यह आपका अँदेने शाक फिन है प्रोपर साइस का बढ़िया लगा when दोणों में देखने को लेक्शा नहीं मिलता ना चार भी बर,S parking sensor बैक करोगे यहीड जालेगो बैक करो इसैलेगी इंडीकटर है इंडीकेटर है पर है डॉनों में डिट्टो सेम चीज देखने को मिलती है आजा एक बार डिगगी खोल दू तो ये चीज देख लो कोई भी पारसल ट्रेव अगरा देखने को नहीं मिलती यार हद दो गई है मतलब ये इस गाड़ी का बेस मॉडल है मुज़िक सिस्टम आप देख सकते हो इसमें की चीज थी साला वो तक खतम कर दी इन लोगों ने यार मतलब मुझे काफी डिजपॉइंटेड फील हुआ ये चीज चेक करके क्या ही बोलू यार मतलब हमारी क्या ही उकात है बोलेगी ये चीज चेक कर सकते हो स्टेरिंग आप देख लो लेधर रैप नहीं मिलता लेधर चेक क्या कर पा रहे हो कि भाई उसमें तो टंडी बंडी दे दी है यार एक फरक लगता था मुझे जो इंडिकेटर रखा था एक्स मॉडल में जो देखने को मिलता था यार क्या ही कर दिया यी मॉडल की डिमांड बढ़ेगी अगर एक दिर लाग रुपे का अंतर होगा न इसमें है क्या यार इसमें कोई भी चीज नेक music system company fitted मिल ला है शाक फिन एंटेना देखने को मिल ला है और नीचे थोड़ा सा saturn written silver touch आपको लेक देखने को मलता है बाकी तो भाई ये model उठा लो base model है तगड़ा काफी अच्छा लगा मुझे एक बार इधर आ जाओ तो interior चेक बटन बटन सब लग जाएंगे दिल्ली वे ट्विटर वगरा भी फिट हो जाएंगे electronic or vm फिट हो जाएंगे okay report है ये model काफी value for money है e-model e-model मतलब भाई जटका ये गाड़ी उठा लो बाई LED बे डलवालो एक नंबर सी चीज हो जाएगी तो भाई मैं क्या ही बोलू लो ये भी सेम ये भी सेम कुछ फरकी नहीं करा एंटेना का लूला वाई फरक कर दिया चोटा सा बाकी तो भाई ये चीज आप चेक कर पा रहे हो मेरे साब से भाई value for money is that ये मतले न एक music system ही तो है वो भी आप लाई कुछ भी लगवालो बेटर सुनी हो नहीं डल जाया प्रवाइंट आपको इस फिक स्टाइल सीट की माउंटिंग सब चीज मिल जाती है इसमें संग्लास होल्डर का भी फरक है हाँ ये सेकिंड पेस है संग्लास होल्डर और आपको इस अब चीज देखने हो मिलती है लैंप इसके अंदर ठीक है ना जब की एक बार उस मॉडल क की बात करूं तो इसके अंदर तो भाई सब संग्लास होल्डर चलो यार नहीं है क्या हो गया तो यह देख लो अगरा खाली मिलता है यहां पर और पीछे पीछे डिक्टों से मैंच इसी भी आ रहा है तो भाई चोईस आपकी है कौन सा मोडल उठाते हो सकफ प्लेट भी